अब जोड़ तोड़ की राजनीति तेज हो गई है। किसी भी एक दल को पूर्ण बहुमत नहीं मिलना, जादुई आंकड़ा पार न कर पाना, यही होता है। और इसीलिए शरद पवार ने नीतीश और चंद्रबाबू नायडू से बातचीत की है ताकि इंडी गठबंधन की तरफ वो रुख कर जाए, सरकार बने। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं।
तो देखिए, अभी कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जो बहुमत का आंकड़ा है किसी भी एक पार्टी को यहां पर नहीं मिला है और ऐसे में संकट के बादल जो है वो कहीं ना कहीं bjp पर मंडरा रहे हैं, लेकिन congress में उम्मीद की किरण। और चंदौली से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, इस वक्त की बड़ी खबर चंदौली से, जहां पर bjp प्रत्याशी डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे की हार हुई है। करीब बीस हजार वोटों से हारे हैं महेंद्र नाथ। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं चंदौली से।
तो कैबिनेट मंत्री रहे, एक बड़ी हार इसे चंदौली से कह सकते हैं bjp के लिए। महेंद्र नाथ पांडे हार का सामना उन्हें करना पड़ा। मोदी कैबिनेट का एक चेहरा जो कि अपनी सीट भी नहीं बचा पाए महेंद्र नाथ पांडे। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो चंदौली सीट bjp के हाथ से गई। तो इस वक्त की बड़ी खबर, मंत्री मोदी कैबिनेट के हार का सामना करना पड़ा महेंद्र नाथ पांडे। गठबंधन के प्रत्याशी ने बीस हजार वोट से करीब उन्हें शिकस्त दी है। तो एक बड़ा उलटफेर उत्तर प्रदेश में। तो बड़ी खबर आपको बता दें, दो घंटे बाद congress की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जिस तरीके से इंडी गठबंधन लगातार बढ़त पर है इस चुनाव में, और ऐसे में नतीजों के बाद मीडिया से मुखातिब होंगे rahul gandhi. शाम साढ़े पांच बजे congress प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। दो घंटे बाद congress की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हालांकि करीब डेढ़ घंटे बाद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है। शाम पांच बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस राहुल और खड़गे करेंगे।
तो ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं, शाम साढ़े पांच बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस रहेगी। और देखिए, अगर बात congress की करें तो वो भी यहां तक पहुंचने के बाद जाहिर तौर पर हार तो नहीं मानेगी और ऐसे में जो जोड़ तोड़ की राजनीति है उसे आप देख सकते हैं, एक व्याख्यात रूप पर वो सामने आएगी। दो घंटे बाद congress की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रहने वाली है, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से ये साफ हो जाएगा कि congress के मन में क्या है, किस तरीके से जो उम्मीद की किरण congress इस समय देख रही है अपने साथ, उसे एक खुले आसमान पर फैलाने के लिए कोशिश करेगी congress. और ये रणनीति congress अपनी बताएगी। और जाहिर तौर पर जिस तरीके से congress के तमाम नेता ये कह रहे थे कि एग्जिट पोल से उलट नतीजे जो आएंगे कहीं ना कहीं वो सही होता भी दिखाई दे रहा है।
तो अमेठी से स्मृति ईरानी की हार हुई है। एक और मंत्री जिनकी हार, महेंद्र नाथ पांडे चंदौली से हारे और स्मृति ईरानी अमेठी से हारी। के एल शर्मा जो कि बेहद खास गांधी नेहरू परिवार के चुनाव लड़वाते रहे सोनिया राहुल को, उन्हें इस बार टिकट मिला। congress कह रही थी कि रायबरेली भी जीतेंगे, साथ ही साथ अमेठी भी जीतेंगे और यही हुआ। अमेठी से स्मृति ईरानी की हार हुई, के एल शर्मा की जीत। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, एक और सीट congress के हाथ में, यानी कि गठबंधन के हाथ में।
congress का जो एक आत्मविश्वास का लेवल लूज होता जा रहा था वो यहां पर अब देखने को मिल रहा है। शुभम हमारे साथ इस समय लाइव जुड़ चुके हैं। शुभम, इन दो सीटों की हम बात करें तो देखिए congress का आत्मविश्वास इसके बाद बढ़ना पूरे तरीके से तय।